शांति पर्व, अध्याय तेरह सौ तीस टू और अध्याय तेरह सौ इकतीस तीन, महाभारत खंड आठ, विवेक देबरॉय के अनुसार। एक बार जब कर्ण परशुराम के आश्रम में थे, तब वे तलवार और धनुष के साथ समुद्र के तट पर अकेले घूम रहे थे। उन्होंने अपने धनुष और बाण से तीरंदाजी तीरंदाजी कौशल का अभ्यास करना शुरू कर दिया। अभ्यास करते हुए कर्ण को पास में ही एक किरण नजर आता है जिस पर वह अपने युद्ध कौशल का अभ्यास करने के लिए निशाना लगाते हैं, किंतु जब वह निशाना लगा लेते हैं और पास जाकर देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वह कोई हिरन नहीं बल्कि एक अच्छेद सी गाय थी। एक ब्राह्मण जो उस गाय का मालिक था अपनी गाय को ढूंढते हुए अपनी गाय के मृत शरीर के पास आता है। वह कर्ण से उस गाय के मृत्यु का कारण पूछता है। तब कर्ण अपने द्वारा की गई भूल के बारे में ब्राह्मण को बताते हैं। ब्राह्मण ये सुनकर अत्यधिक क्रोधित हो जाते हैं। वह कर्ण से पूछते हैं कि वह ऐसे किस ध्यान में था कि उसे ऐसा करने की जरूरत पड़ी। कर्ण ने कहा कि वह अपने शत्रु का ध्यान लगाकर अभ्यास कर रहा था, यानी यह कर्ण की शत्रुता थी जिसने उस ब्राह्मण की गाय के प्राण ले लिए। यह बात सुनकर ब्राह्मण और अत्यधिक क्रोधित हो जाता है। ब्राह्मण कर्ण से कहते हैं, कर्ण तुम्हें यह नहीं पता होगा कि यह गाय अपने बछड़े को ढूंढने के लिए बाहर निकली थी। इसका बछड़ा सुबह ही इससे अलग हो गया था और वह अभी आश्रम लौटा है, किंतु अब क्योंकि इस गाय की मृत्यु हो गई है इसलिए वह बछड़ा कभी अपनी माँ इस गाय से नहीं मिल सकेगा और यह केवल तुम्हारे शत्रुता और क्रोध के कारण हुआ है। तुम जैसे वीर को ऐसा दुष्कर्म करना वीरों की मर्यादा का उल्लंघन है। क्या तुम ऐसे प्राणियों पर बाण चलाते हो जो निरस्त्र और असहाय होते हैं, जो किसी और ध्यान में होते हैं? यदि ऐसा है तो तुम जैसे वीर को जब ऐसी परिस्थितियां मिलेंगी तभी तुम्हें एहसास होगा कि ऐसी परिस्थितियां कैसे वीरों को क्षति पहुंचाती है। अतः मैं तुम्हें श्राप देता हूं कि जिस प्रकार मेरी गाय तुम्हारे हाथों निशस्त्र और असहाय और विमग्न होकर मृत्यु को प्राप्त हुई है, जब वह अपने बछड़े से मिलन करने वाली थी, उसी तरह तुम्हारा शत्रु तुम पर निशाना लगाएगा, किंतु तुम्हें ये ज्ञात नहीं होगा और उस समय न तो तुम्हारे पास अस्त्र शस्त्र होंगे, न तो तुम्हें इस बात का पता होगा और न ही उस समय तुम कुछ कर पाओगे और तुम्हारी मृत्यु के बाद ही तुम्हारी माता को तुम्हारे वास्तविक परिचय को सबको बताना पड़ेगा। अगर आपको ऐसे ही वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। नीचे कमेंट में कमेंट करके बताएं कि आपको हमारा काम कैसा लगा। हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। शेयर करें इस वीडियो को अपने उन दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ जिन्हें ये बात पहले से नहीं पता थी। अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही और वीडियोस को लाते रहेंगे। हम अगली वीडियो लेकर जल्द ही लौटेंगे। आखिर में हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। हम आपसे जल्दी ही मिलेंगे।